देवानंद साहब जो हैं वो पंजाब के रहने वाले थे और 26 सितंबर 1923 को उनका जन्म हुआ था। देवानंद जो है चाहते थे कि Bollywood में अपना करियर बनाए। परिवार में बहुत पैसे नहीं थे, लेकिन किसी तरह वो मुंबई पहुंचे और काफ़ी स्ट्रगल करने के बाद उनको फिल्मों में काम भी मिला और बहुत सारी अच्छी अच्छी फिल्मों में हमने उनको देखा। गाइड उनकी सबसे बड़ी फिल्म है जिसमें आपने उनको देखा होगा। इस फिल्म को बहुत नेशनल लेवल पे ही नहीं, इंटरनेशनल लेवल पे भी बहुत ज़्यादा पसंद किया गया था और इस फिल्म से वो Bollywood के गाइड कहलाने लगे। साथ ही हम आपको बता दें कि देवानंद जो है ऐसे एक्टर थे जो समय से आगे चलते थे। उन्होंने ऐसी ऐसी फिल्में बनाई जो उस दौर से कहीं आगे थी और देवानंद ने मैच फिक्सिंग पे फिल्म बनाई, उन्होंने हरे रामा हरे कृष्णा जैसी फिल्म बनाई हिप्पी कल्चर के ऊपर। तो बहुत सारी ऐसी फिल्में हैं जिसको जिसमें उन्होंने एक्सपेरिमेंट किया और बाद के दिनों में वो फिल्में जो है अगले 20 साल बाद वैसी ही फिल्में फिर बननी शुरू हुई। देवानंद की पर्सनल लाइफ भी बहुत इंटरेस्टिंग रही। एक फिल्म जीत के सेट पर जो है उनकी मुलाकात जो हुई थी सुरैया से। सुरैया जो है बहुत ही खूबसूरत एक्ट्रेस हुआ करती थी Bollywood की, तो वहीं देवानंद भी कम हैंडसम नहीं थे। और इस फिल्म की शूटिंग के दौरान एक गाना जो पिक्चराइज किया जा रहा था तालाब में और नाव पलट गई थी और सुरैया जो है तालाब में गिर पड़ी थी, तब देवानंद ने उनको बचाया था। सुरैया की खातिर वो तालाब में कूद पड़े थे और उनको उन्होंने बचाया। और इसके बाद कहते हैं कि बिल्कुल सुरैया की मतलब वो फिल्मी पर्दे का जो हीरो है वो सुरैया की रियल लाइफ के हीरो बन गए। सुरैया जो है देवानंद के प्यार में पड़ गई। फिल्म के सेट पर जो है दोनों बहुत बातें करते, जब भी फुर्सत मिलती दोनों साथ होते और इनकी जोड़ी जो है बहुत खूबसूरत लगती थी। लेकिन ये जोड़ी किसी को खटकती थी और वो थी सुरैया की नानी। जाहिर है सुरैया जो है मुस्लिम परिवार से थी, देवानंद हिंदू थे और इनके रिश्ते को जो है उस समय जो समाज था या जो परिवार के लोग थे वो रजामंदी नहीं दे रहे थे। सुरैया की नानी नहीं चाहती थी कि उनकी ना, नातिन जो है किसी गैर मजहब शख्स से शादी करे, जबकि सुरैया की जिद थी कि वो देवानंद से ही शादी करेंगी। परिवार ने बहुत विरोध किया। विरोध इस कदर हुआ कि सुरैया जो है अपने परिवार वालों के आगे हार मान गई और देवानंद का भी दिल टूट गया। उसके बाद देवानंद जो है सुरैया की गलियों से जो निकले वो दोबारा फिर उनसे उन, मतलब उस गली में नहीं गए। ब्रेकअप हो गया। उसके बाद देवानंद की लाइफ में आई कल्पना कार्तिक, वो उनकी फिल्मों की को स्टार थी। कई फिल्मों में दोनों ने साथ काम किया था और फाइनली देवानंद ने कल्पना कार्तिक से शादी की। और बाद के दिनों में देवानंद का नाम जीनत अमान से भी जुड़ा, लेकिन ये खबरें सिर्फ मीडिया में आई। उस दौरान जो मैगजीन्स और जो अखबार छपते थे उसमें ये खबरें थी आई थी कि देवानंद जो हैं जीनत अमान को बहुत पसंद करते थे, लेकिन कहीं ना कहीं वो ये लव स्टोरी बहुत खुलकर सामने नहीं आई, सच्चाई कितनी है नहीं पता, लेकिन देवानंद का नाम जो है जीनत अमान से भी जुड़ा। देवानंद वो एक्टर थे, आपको हम बताएं कि ब्लैक एंड वाइट फिल्मों के दौर में देवानंद की जो बड़ी खूबसूरत सी उनकी एक रोमानियत भरी छवि होती थी, फिल्मों में उनका जो अल्हड़पन दिखता था, जो बेफिक्री दिखती थी पर्दे पर, बिल्कुल एक अलग बिंदास नौजवान दिखता था। और कहते थे कि उनकी वो रोमानियत देखकर जो लड़कियां हैं वो उनके प्यार में पागल हो गई थी। बहुत सारे और लड़कियां जो हैं उनकी क्रेज क्रेजी फैन थी। और वो दौर था जब उनकी फिल्म काला पानी रिलीज होने वाली थी, तो उस दौरान देवानंद एक बार ब्लैक शर्ट पहनकर कहीं बाहर निकल गए थे और जो हुआ यूं कि कुछ उनको देखने के लिए कुछ लड़कियां जो हैं छत से गिर गई थी। तो ऐसे में उस दौरान कोर्ट को दखल देना पड़ा। कोर्ट ने एक आदेश जारी किया कि देवानंद जो है अब ब्लैक कलर का शर्ट नहीं पहनेंगे। जी हाँ, काले रंग की वो शर्ट नहीं पहनेंगे, क्योंकि जब वो काले रंग की शर्ट पहनते हैं तो लड़कियां जो है उनको देखने के लिए मतलब एकदम बेताब हो उठती हैं और इस तरह की मतलब वारदात हो जाती है कि भाई छत से कोई गिर गया। तो ये सब चीज़ें जो हैं देवानंद की लाइफ से जुड़ी हुई हैं। इतने उनकी पर्सनालिटी इतनी अच्छी थी कि उनके तमाम फैंस आज भी उनको नहीं भूले। भले ही देवानंद आज हमारे बीच नहीं हैं, लेकिन उनकी यादें, उनकी बातें, उनकी फिल्में, उनके फिल्मों के वो गाने बहुत ही मशहूर गाने हुआ करते थे, बहुत ही रोमांटिक गाने जो हैं उनकी फिल्मों में हुआ करते थे। और उस दौर का हर प्रेमी जो है उनकी फिल्मों के गाने सुनकर कहीं ना कहीं कह सकते हैं कि प्रेम में पड़ जाता था। उनकी फिल्में बड़ी अलग तरह की होती थी, रोमांटिक फिल्में, जिसको देख करके लोग बहुत ही फील गुड फिल्में उस दौर में होती थी। और देवानंद की फिल्मों में ज्यादातर किशोर कुमार के गाने होते थे और इतने खूबसूरत गाने की बस आज भी लोग उन गानों को सुनते हैं। और ये भी कहा जाता है कि देवानंद की के के करियर को और बूस्टअप करने में कहते हैं कि 60 के दशक के बाद उनकी फिल्मों में जो है किशोर कुमार के गाने बहुत आए और उन उन गानों से उनका करियर और हिट रहा। हालांकि देवानंद जो है, देवानंद और दिलीप कुमार और राज कपूर, ये तीनों जो है आज़ाद भारत की त्रिमूर्ति कहलाते थे। इनके इन तीनों का कह सकते हैं कि जैसे आज सलमान, आमिर और शाहरुख का एक ज़माने में राज रहा, वही दौर था देवानंद, दिलीप कुमार और राज कपूर का। देवानंद का एक अलग स्टाइल था, उनकी रोमांटिक फिल्में होती थी, हल्की फुल्की कॉमेडी होती थी, अच्छे अच्छे गाने होते थे, खूबसूरत हीरो, खूबसूरत हीरोइन, और जो भी उन फिल्मों को देखता था बस एक दूसरी दुनिया में देवानंद ले जाया करते थे।
बहुत कह सकते हैं कि देवानंद जो है अपने दौर के सभी एक्टर्स के मुकाबले वो उन्होंने बहुत लंबे समय तक फिल्मों में काम किया, लेकिन 60 और 70 के दशक में भी उनकी जो भी फिल्में आई वो हिट रही। देवानंद ने 100 से ज़्यादा फिल्मों में काम किया और कह सकते हैं बम्बई का बाबू, ज्वेल थीफ, तीन देवियाँ और गाइड तो उनकी सबसे शानदार फिल्म थी ही। इसके अलावा सोलहवां सावन, बहुत सारी फिल्में थी जिसमें उनका बहुत ही रोमानियत भरा अंदाज देखने को मिला और लोग जो है उनकी फिल्में बहुत पसंद करते थे, उनके फिल्मों के गाने बहुत हिट रहे। और यही वजह है कि देवानंद भले ही आज हमारे बीच नहीं हैं, लेकिन उनकी यादें, उनकी फिल्में, उनके उनकी बातें आज भी लोग याद करते हैं। आपको बता दें कि देवानंद हमेशा चाहते थे कि जब उनका निधन हो तो कोई भी उनके पार्थिव शरीर की का चित्र ना देखे। ऐसे में जब उनका निधन हुआ लंदन में, तब उनको वहीं पे उनका, उनका अंतिम संस्कार किया गया, कोई भी तस्वीर सामने नहीं आई। और देवानंद के जो फैंस हैं उनकी उनके नज़र में आज भी देवानंद की वही खूबसूरत तस्वीरें जो हैं Social Media पे हैं और लोग आज भी उनको बहुत मिस करते हैं, लोग उनको आज भी याद करते हैं। उनकी जो एक कमी है कह सकते हैं फिल्म इंडस्ट्री में, वो आज तक कह नहीं सकते कि वो पूरी होगी। तो ये थी देवानंद के ऊपर हमारी एक खास रिपोर्ट। आने वाले दिनों में हम आपको तमाम Bollywood के उन गुजरे हुए स्टार्स की बातें करेंगे, उन गुना गुमनाम एक्ट्रेसेस की बातें करेंगे जो कभी Bollywood में सुनहरे पर्दे पर राज किया करती थी, लेकिन अब वो गुमनाम है, अब वो कहाँ है, ये सब हम आपको बताएंगे। और ऐसे में please keep watching E24 and news 24।